प्रधानमंत्री मोदी चाहे कितने भी दावे क्यों ना कर ले कि भारत को विश्वगुरु बनाना है, भारत दुनिया को राह दिखाएगा, लेकिन आंकड़े बताते हैं कि भारत के नागरिक ही मोदी सरकार के नेतृत्व में आगे बढ़ना नहीं चाहते और वो बेहतर भविष्य की कल्पना लिए विदेशों का रुख कर रहे हैं। जो सुविधाएं और सुरक्षा वो अच्छे दिन के जीवन के लिए चाहते हैं वो भारत में नहीं है, इसीलिए वे दूसरे देशों में जाकर बस रहे हैं। संसद में सरकार ने खुद बताया कि भारत की नागरिकता ग्रहण करने और छोड़ने वालों की संख्या में जमीन आसमान का अंतर है। देखिए रिपोर्ट। भारतीय नागरिकता छोड़ने वालों और ग्रहण करने वालों को लेकर सरकार ने संसद में जो जानकारी पेश की है वो चौंकाने वाली है, क्योंकि ये उन दावों के उलट है जो मोदी सरकार करती है या जैसी छवि बनाती है। सरकार के आंकड़ों के मुताबिक बीते पांच सालों में छह लाख से ज्यादा लोगों ने भारतीय नागरिकता त्याग दी है। वहीं इसी अवधि में चार हजार एक सौ सतहत्तर लोगों को देश की नागरिकता दी गई। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री Nityanand Rai ने लोकसभा को बताया कि विदेश मंत्रालय से मिली जानकारी के अनुसार एक करोड़ तैंतीस लाख तिरासी हजार सात सौ अट्ठारह भारतीय नागरिक विदेशों में रह रहे हैं। एक सवाल के लिखित उत्तर में मंत्री राय ने कहा कि वर्ष 2017 में एक लाख तैंतीस हजार उनचास लोगों ने भारतीय नागरिकता छोड़ी। इसी तरह वर्ष 2018 में एक लाख चौंतीस हजार पाँच सौ इकसठ ने, वर्ष 2019 में एक लाख चवालीस हजार सत्रह ने, वर्ष 2020 में पिचासी हजार दो सौ अड़तालीस ने और 30 सितंबर 2021 तक एक लाख ग्यारह हजार दो सौ सतासी ने देश की नागरिकता छोड़ी। गृह राज्य मंत्री ने मंगलवार को लोकसभा को बताया कि इसी तरह बीते पांच सालों में दस हजार छह सौ पैंतालीस लोगों ने भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन दिया। इनमें से चार हजार एक सौ सतहत्तर को ये दी गई। नागरिकता पाने का आवेदन करने वालों में 227 अमेरिका के, सात हजार सात सौ बयासी पाकिस्तान के, सात सौ पिचानवे Afghanistan के और एक सौ चौरासी बांग्लादेश के हैं। मंत्री राय ने बताया कि वर्ष 2016 में 1106 लोगों को भारतीय नागरिकता प्रदान की गई। वहीं 2017 में 817 को, 2018 में 628 को, 2019 में नौ सौ सतासी को और 2020 में छह सौ उनतालीस को देश की नागरिकता दी गई। अब देखना होगा कि विपक्ष इन आंकड़ों का इस्तेमाल कैसे करता है। DB Live ki report.